hello doston, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप माता वैष्णो देवी के दरबार आना चाहते हैं, उनके दर्शन करना चाहते हैं और इस कारण से नहीं आ पा रहे हैं कि आपके बच्चे छोटे हैं, वो कैसे चल पाएंगे, क्योंकि बहुत लंबी चढ़ाई होती है और बड़े ही थक जाते हैं। ग्यारह किलोमीटर की चढ़ाई होती है और आना भी होता है और फिर आगे भैरव जी के यहाँ भी चढ़ाई होती है। तो हम इस कारण से डर जाते हैं कि हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कैसे चढ़ पाएंगे। तो आप बिल्कुल मत घबराइए, बेफिक्र होकर माता रानी के दर्शन करने के लिए आइए। हंसते हंसते आओगे और हंसते हंसते ही जाओगे। आज मैं ऐसी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। माता रानी की कृपा से श्राइन बोर्ड की तरफ से एक ऐसी व्यवस्था की हुई है कि अगर आपके छोटे बच्चे भी हैं तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप बेफिक्र होकर माता रानी के दर्शन करके करने के लिए आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल ना भूलें। शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको पता ही नहीं है, तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा आप लोग, ताकि और ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंचे। और एक घंटे का ब्लॉग मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है ना, उसको ज़रूर देख लें अगर आप छोटे छोटे ब्लॉग्स नहीं देख रहे हैं, क्योंकि उसमें मैंने छोटी से लेकर छोटी जानकारी भी आप लोगों के साथ शेयर की है। एक घंटे का ब्लॉग है लेकिन सब कुछ आपको वहाँ पर आ, मिल जाएगा। तो देखिए मेरी बेटी बैठी हुई है यहाँ पर, इस तरह की व्यवस्था की हुई है। छोटी ट्रॉली होती है जो हम बच्चों को घुमाने के लिए आ, वैसे भी नॉर्मल घरों में होती है, तो वहाँ पर ये व्यवस्था है छोटे बच्चों के लिए, यानी कि दस साल तक के बच्चों के लिए ये वाली व्यवस्था है। अगर बड़े बच्चे हैं तो वो पिट्ठू पालकी पर भी बैठ सकते हैं, घोड़े पर भी बैठ सकते हैं, तो वो कर सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए ये बहुत ही बढ़िया व्यवस्था है। इनका रेट क्या है वो भी मैं बता देती हूँ। आप जब इनको मतलब हायर करते हैं, इनको बुक करते हैं, तो आप जब भवन से नीचे से चढ़ाई करते हैं ना, वहीं से ही आप इसे बुक कर लीजिए, क्योंकि जो हमने पहली वाली बेटी की बुक की थी वो हमने नीचे से ही कर ली थी, तो वहाँ पाँच सौ चालीस रुपये ही ले रहे थे, क्योंकि मेरी बेटी बड़ी है, पाँच से छः साल की है। अगर बच्चा आपका छोटा है तो साढ़े तीन सौ ढाई सौ में भी हो जाता है, लेकिन ज़्यादा कम नहीं करते हैं ये लोग। पाँच सौ चालीस मैक्सिमम इतने बड़े बच्चे के लिए थोड़ा फिक्स सा ही है, चालीस पचास रुपये इधर हो सकता है। अगर आप बार्गेनिंग करनी आती है आपको तो आप कर सकते हैं। और बड़ी वाली के लिए हमने थोड़ा आगे जाके की, क्योंकि वो बोल रही थी कि पापा मैं चल लूँगी, लेकिन उससे नहीं चला जा रहा था, क्योंकि हम लोग पुराने वाले रास्ते से गए थे और पुराना वाला जो रास्ता है उसी से ही ये लोग जाते हैं, क्योंकि ये दो किलोमीटर है जो छोटा है, इसीलिए नए वाले रास्ते से ये लोग नहीं जाते हैं। अगर वहाँ से जाएंगे तो एक्स्ट्रा पैसे लेते हैं। तो वहाँ पर भी चढ़ाई है लेकिन थोड़ी है। तो ये वाली जो चढ़ाई है केवल अर्धकुंवारी तक ही होती है। और इसको बुक करने से पहले आप एक चीज़ के ज़रूर ध्यान रख लें, जब आप बुक करते हैं तो इनसे पहले ही तय कर लें कि हमको भवन तक जाना है, नहीं तो ये लोग खुद अगर बताएंगे तो ये बोलते हैं कि हम अर्धकुंवारी तक छोड़ेंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना। अर्धकुंवारी से भी भवन तक का रास्ता छः किलोमीटर का है, तो उसमें भी आप परेशान हो जाएंगे। तो जब आप बुक करें तो इस चीज़ का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें कि आप भवन तक के लिए ही बुक करें। तो हमने भवन तक के लिए ही पाँच सौ चालीस में बुक किया था, नहीं तो ये पाँच सौ चालीस में अर्धकुंवारी तक की बात करते हैं। तो अगर आप इनसे बात करोगे तो ये आपको भवन तक ही छोड़ेंगे, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगी।
और हमने बड़ी वाली के लिए आगे किया था तो वहाँ से हमने इसको आ, कितने दिए थे, साढ़े सात सौ रुपये दिए थे। क्योंकि और देखिए इनका ऐसा डरने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पे ऐसे छोटे-छोटे ऑफिस आते हैं, यहाँ पे इनका आईडी कार्ड होता है और पूरी जानकारी यहाँ पर होती है इनकी कि आपके बच्चे को कौन लेके जा रहा है। और पैसे भी जो होते हैं पाँच सौ चालीस रुपये वो यहीं पर जमा होते हैं, आपको इनको नहीं देने होते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपसे एक्स्ट्रा पैसे लेंगे या फिर कुछ इस तरह का। और जो इन लोगों का बिहेव है बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं है कि मतलब बच्चे को आगे लेके चले जाएंगे, आपके साथ ही लेकर चलेंगे अगर आप बोलेंगे तो कि हमारे साथ ही लेकर चलना। और एक छोटा बैग भी होता है तो वो भी ये अपने साथ ले लेते हैं। लेकिन है बहुत ही मेहनत का काम, मैंने देखा है कि ये लोग पूरा पसीना पसीना हो जाते हैं और बहुत अच्छे से बच्चों को लेके जाते हैं, ट्रीट करते हैं, बीच बीच में रुकते भी हैं। ऐसा नहीं कि आपको छोड़ के चले जाएंगे, बच्चे घबरा जाते हैं, तो इसलिए साथ में ही चलते हैं ये लोग। लेकिन हाँ, ये बख्शीश लेते हैं, जब भवन तक आप पहुंचा देंगे तो ये बख्शीश मांगते हैं कि हमें कुछ खाने पीने के लिए दे दीजिए। तो आपकी जो इच्छा हो आप इनको दे सकते हैं, अगर आपकी इच्छा नहीं है तो ज़बरदस्ती नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, ये लोग फिर वहाँ जाके थोड़ा सा करते हैं, तो अगर आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें बस, और तो कोई डरने की कोई बात नहीं है। आराम से हंसते हंसते जाइए, माता रानी के दर्शन करके आइए। और अगर आप वहाँ पर जा रहे हैं तो देखिए इस तरह का अपना आपका घर अगर नहीं बन रहा है और बहुत टाइम हो गया है, या फिर आपकी बहुत एक सपना है कि मेरा भी एक अच्छा सा घर हो, तो ऐसे वहाँ पर एक घर बना के आइए। लेकिन किसी का घर टूटना नहीं चाहिए, पत्थर जो भी हैं वो बिना किसी का घर टूटे हुए होने चाहिए। तो माता रानी की कृपा से आपका घर बहुत जल्दी बन जाएगा, ऐसी आस्था है लोगों की। तो जब भी वहाँ जाते हैं तो इस तरह से घर बना के आते हैं, तो आप भी बना सकते हैं। क्योंकि ये इसलिए बताया कि बहुत सारे लोगों ने मुझसे कमेंट में पूछा है, तो इसलिए मैं बताया आपको। और नेक्स्ट ब्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी भवन से लेकर भैरव जी की यात्रा रोप वे से कैसे करनी है, प्राइस, टाइम, सारी चीज़ें शेयर करूँगी। तो ज़रूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आप चाहे कमेंट मत कीजिए लेकिन शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ये जानकारी बहुत ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो इस कारण से ही नहीं आ पाते कि हमारे बच्चे छोटे हैं। तो जय माता दी दोस्तों, I hope आपको व्लॉग पसंद आया होगा। और फिर भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आया हो, कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो देखिए माता रानी का दरबार, और ये अगस्त का टाइम था, पंद्रह अगस्त का हम लोग जब गए थे, तो बहुत ही अच्छा मौसम था, बारिश का था लेकिन बारिश नहीं थी और ठंडा भी नहीं था, और बहुत ही अच्छे से दर्शन हुए।